अगर आपको मेरे वीडियो पसंद आए तो लाइक करें मेरे चानल को सब्सक्राइब करें और मेरे आने वाली नई वीडियो को देखने के लिए बेल आइकॉन पर क्लिक करें आज हम लोग बनाएंगे मैगी दिखने में नाम तो सिंपल लग रहा है मैगी पर यह बहुत ही टेस्टी और ट्विस्टेड मैगी है मायो मैगी चीज कप बहुत टेस्टी और डिलिशस है बिल्कुल रेस्टोरन स्टाइल है एक बार जरू ट्राय करें आप यह उस्ते बनाने के लिए हम लोग पैन लेंगे उसमें डालेंगे बटर बटर जसे ही गरम हो जाएगा उसमें डालेंगे हम लोग ओनियन बारिक कटा हुआ इसे थोड़ा सा बून लेंगे, फिर डालेंगे कैपसिकम, ग्रीन, बीन्स, यलो बेल पेपर, रेड बेल पेपर और स्वीट कॉन डालेंगे इसके साथ हम लोग मिक्स जर्प्स, रेड चिली फ्लेक्स, और नमक स्वादन उसार, इसे अच्छे से मिक्स करेंगे और दो इन नट के लिए इसे बूनेंगे हम लोग इसे पानी सूप जाए इसका, कि इस तरह से जब कलर हो जाएगा, तभी इसमें हम लोग डालेंगे मयोनीज, हाफ कप के करीब, इसे अच्छे से मिक्स करना है, आज को दीमा ही रखें, एक मिनट इसे पकाना है, कि इस तरह से जब कंसिस्टनसी हो जाएगी, एक मिनट के बा बटर पिगल जाएगा, तो उसमें डालेंगे टमाटर की प्यूरी, तीन टमाटर लिए है मैने या पर, इसमें डालेंगे हम लोग अभी मैगी मसाला, इसके साथ मसाला मैजिक जो आता है, वो भी डालेंगे, इसे अच्छे से बून लेंगे हम लोग, मैंने ओर्स की मैगी यूज की है, आप आटे की या नॉर्मल मैगी भी यूज कर सकते हैं, अभी इसमें डालेंगे पानी, दो ग्लास डालेंगे पानी, उसके बाद इसमें डालेंगे हम लोग मैगी, इसे अच्छे से मिक्स करेंग पहले फुल आज पे पकाएंगे तो हलका सा दीमी आज पे उसे कुप करेंगे विदिन फाइम नट्स ये बन जाती है मैगी कर भी हमारी मैगी भी रेडी हो गई चीज लेंगे मैयोनीज का जो मिक्सचर बनाया वो और मैगी अभी हम लोग ग्लास में इसकी लेरिंग करेंगे ग्लास लेंगे ट्राइ करेंगे मोर्का ग्लास लें लेरिंग में पहले मैयोनीज मिक्सचर डालेंगे हम लोग ये दिखने में तो बहुत सुन्दर लगता है पर खाने में भी उतना ही टेस्टी है इसके बाद डालेंगे मैगी का लियर, मैगी के बाद आएगा चीज का लियर, ऐसे रिपीट करेंगे हम लोग प्रोसीजर, मियोनीज मिक्श्यर, उसके बाद मैगी और फिर चीज, ऐसे थ्री टाइम्स प्रोसीजर रिपीट करना है हमें, इसके उपर फिर से डालेंगे हम लोग मयोनीज मिक्स्चर थोड़ा सा आप ग्लास चोटा या बड़ा लेखेंगे कोई साथ से लेयर बनाएं दो बार बनते है तो दो बार तीन बार बनते है तो दीन बार इसके उपर हम लोग डालेंगे चीज चीज से cover कर देना है कि इस तरह से layering करनी है सब ग्लास में layering कर दी है मैंने अलग-अलग देखिए layer दिख रहा है बनाने के टाइम पर प्रेस नहीं करें नहीं तो layers बराबर नहीं दिखेंगे अब इसे हम लोग microwave करेंगे 2 minutes के लिए 1-1 minute separately करना है उसके बाद इसकी चीज जो है पिगल जाएगी और यह ready हो जाएगा इस तरह से इसके ऊपर डालेंगे mixed herbs थोड़े थोड़े चिली फ्लेक्स थोड़ा सदन्या से गारनिश करेंगे अभी हमारा मयो मैगी चीज कप बहुत ही tasty बहुत ही cheesy बहुत ही delicious है बहुत ही creamy creamy भी है एक बास जरूर ट्राइ करेंगे और मुझे comment section में जरूर बताएं कि आपको यह मेरा मैगी का recipe आपको कैसा लगा क्योंकि यह खाने में बहुत ही delicious लग रहा दिखने में उतना ही beautiful है और मेरा वीडियो देखने के लिए thank you